हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, मुहावरे, इडियम्स। मुहावरे ऐसे वाक्यांश होते हैं जिनसे शब्दों का साधारण नहीं बल्कि विशेष अर्थ प्रकट होता है। मुहावरों के प्रयोग से भाषा रोचक तथा प्रभावशाली बन जाती है। उदाहरण के लिए नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए और समझिए। आंखों में धूल झोंकना अर्थात धोखा देना, उल्लू बनाना अर्थात मूर्ख बनाना। बच्चों, दोनों चित्रों के नीचे पहले वाक्यांश मुहावरे हैं और उनके नीचे उनके विशेष अर्थ लिखे हुए हैं। यहाँ कुछ बहुधा प्रयुक्त मुहावरे उनके अर्थ एवं वाक्य प्रयोग दिए जा रहे हैं। आइए बच्चों, इन्हें पढ़ते हैं। पहला मुहावरा, आंखें खोलना। इसका अर्थ है होश आना और वाक्य है, जब तुम बीमार पड़ जाओगे तभी तुम्हारी आंखें खुलेंगी। आगे है, अक्ल का दुश्मन होना, महामूर्ख होना। वाक्य प्रयोग है, मेरा पड़ोसी कोई काम ठीक से नहीं करता, वह अक्ल का दुश्मन है। आंखों में धूल झोंकना, धोखा देना। वाक्य प्रयोग, चोर पुलिस की आंखों में धूल झोंक कर भाग गया। अगर मगर करना मतलब टाल मटोल करना। मदन को जब भी कोई काम बताया जाता है तभी वह अगर मगर करने लगता है। अपना उल्लू सीधा करना, अपना मतलब निकालना। श्याम अपना उल्लू सीधा करने में माहिर है। अंग अंग मुस्काना, बहुत प्रसन्न होना। वाक्य प्रयोग है, उत्तीर्ण होने का समाचार पाकर दिवेश का अंग अंग मुस्कुरा उठा। अंग अंग ढीला होना, बहुत थक जाना। आज पीटर ने इतना काम किया है कि अब उसका अंग अंग ढीला हो रहा है। घाव पर नमक छिड़कना, दुख को और बढ़ाना। अपनी जली कटी बातों से मेरे घाव पर नमक मत छिड़को। घड़ों पानी पड़ना मतलब शर्मिंदा होना। जब हितेश चोरी करता पकड़ा गया तब उस पर घड़ों पानी पड़ गया। गले लगाना मतलब प्रेम पूर्वक अपनाना। हमें दीन दुखियों को भी अपने गले लगाना चाहिए। अंधे की लकड़ी एकमात्र सहारा। अमन अपने माता पिता के लिए अंधे की लकड़ी है। कोल्हू का बैल होना मतलब दिन रात मेहनत करने वाला। रमेश सारा दिन कोल्हू के बैल की तरह काम में लगा रहता है।
आग बबूला होना, बहुत गुस्सा करना। मनोज आजकल छोटी सी बात पर आग बबूला हो जाता है। आकाश पाताल एक करना, बहुत कोशिश करना। कक्षा में प्रथम आने के लिए मेरे भाई ने आकाश पाताल एक कर दिया। उंगली पर नचाना, वश में कर लेना। आजकल के नेता तो जनता को अपनी उंगली पर नचाते हैं। उल्लू मतलब मूर्ख बनाना। तुम मुझे उल्लू नहीं बना सकते, मैंने सब सुन लिया है। कलई खुलना, पोल खुलना। मैं तुम्हारे सारे राज जानता हूँ, मैं तुम्हारी कलई खोल कर रख दूँगा। चकमा देना मतलब धोखा देना। ठग दुकानदार को चकमा देकर चला गया। पहाड़ टूटना, भारी मुसीबत आना। पिता की असमय मृत्यु से रोहित पर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। जान पर खेलना, इसका अर्थ है प्राणों को संकट में डालना। देश की रक्षा करने के लिए सैनिकों को अपनी जान पर खेलना पड़ता है। तो बच्चों, आपने सीखा मुहावरों के प्रयोग से भाषा रोचक एवं प्रभावशाली बन जाती है। मुहावरे साधारण नहीं, अपितु विशेष अर्थ प्रकट करते हैं। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको ये अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।